नमस्कार, तो देखिए आप सभी जानते हैं कि पीजीटी के एग्ज़ाम का शेड्यूल जो है वो आ चुका है, जो टेंटेटिव शेड्यूल है वो उसका आ चुका है और कब वो पेपर होगा, किसके ऑनवर्ड होगा, वो डेट भी जो है हमने डिस्कस कर ली है। अभी आज हम डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ये क्वेश्चंस किस तरह के रहेंगे, पंद्रह क्वेश्चन इसमें जो है वो रहेंगे HP GK के और पंद्रह क्वेश्चंस रहेंगे नेशनल इंटरनेशनल अफेयर्स के। देखो नेशनल इंटरनेशनल अफेयर का मतलब सिर्फ और सिर्फ CURRENT AFFAIRS ही नहीं है, यहाँ पर कुछ भी पूछ सकता है पूछने वाला, वो उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो आपको हर एक एंगल से खुद की प्रिपरेशन जो है वो करनी है और हर एक एंगल से तैयार भी रहना है। तो पंद्रह क्वेश्चन हम HP GK के डिस्कस करेंगे आज, पंद्रह क्वेश्चन हम नेशनल इंटरनेशनल अफेयर के डिस्कस करेंगे। आपको कमेंट करके बताना है कि इन तीस क्वेश्चंस में से आपके कितने क्वेश्चन सही हुए, जो एग्जैक्टली बड़ी ईमानदारी के साथ आपके सही हुए हैं वही आप कमेंट करके बताएंगे। अभी क्वेश्चन नंबर वन से डिस्कशन जो है वो स्टार्ट करते हैं। बोलते हैं the earthquake that cause great havoc in Kangra occurred in. तो कांगड़ा में एक भूकंप आया था जिसने भारी तबाही जो था वो मचाई थी। चार ऑप्शंस आपके पास दिए गए हैं यहाँ पर। बोलते हैं ये भारी तबाही जो मचाई गई थी इस भूकंप के द्वारा, ये अप्रैल महीने में आया था, चार अप्रैल में आया था और उन्नीस सौ पाँच था। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। ज़्यादा डिटेल से हम डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि मिशन अलाइड में जो है ये क्वेश्चन जो है वो ऑलरेडी डिस्कस हो चुके हैं। अगला क्वेश्चन देखें, बोलते हैं which district of Himachal Pradesh has its border with Sirmaur, Uttaranchal, Kullu and Mandi. देखो कौन सा डिस्ट्रिक्ट ऐसा है हिमाचल प्रदेश का जिसका जिसका जो बॉर्डर है ना वो किस किस के साथ लगता है, जिसका बॉर्डर जो है वो हिमाचल प्रदेश के सिरमौर के साथ भी लगता है, उत्तरांचल के साथ भी लगता है और कुल्लू के साथ भी लगता है, मंडी के साथ भी जो है वो लगता है। सबसे पहले अगर हम बात करें सिरमौर की, तो देखो सिरमौर का बॉर्डर जो है वो शिमला के साथ लगता है, बिल्कुल सही बात है। यहाँ पर हम बात करें उत्तरांचल यानी कि उत्तराखंड की, तो उत्तराखंड का बॉर्डर भी जो है वो शिमला के साथ लगता है। अगर हम बात करें कुल्लू की, तो कुल्लू का बॉर्डर भी शिमला के साथ लगता है और मंडी की बात करें तो मंडी का बॉर्डर भी जो है वो शिमला के साथ जो है वो लगता है। तो शिमला ही इसका सही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। ये आपने ध्यान रखना है। अब आपको पता होना चाहिए था कि कौन से डिस्ट्रिक्ट का बॉर्डर किसके साथ लगता है, तभी आप एग्जैक्टली आंसर कर पाते। वीडियो को आप पॉज करके भी आंसर कर सकते हैं। और ये मिशन अलाइड में सारे के सारे क्वेश्चन डिटेल में डिस्कस हुए हैं। मिशन अलाइड को फॉलो कर रहे हैं तब कभी भी क्वेश्चन गलत नहीं होने चाहिए। बोलते हैं यहाँ पर the Gujjars of today's Himachal are the descendant of which of the following. तो बोलते हैं कि आज के समय में जो गुज्जर देखने को मिलते हैं वो किसके वंशज जो हैं वो हैं। तो ये वंशज जो हैं वो किसके हैं, चार ऑप्शन हैं यहाँ पर। ये हुन्स के वंशज हैं, हुन जो थे ना, ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है, इनके ये वंशज थे, ये आपने ध्यान रखना है। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है, हुन्स के ये वंशज थे, ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोलते हैं in which year provincial government of Himalayan Prant was setup, जिसको H H S R C भी कहा गया। देखो H H S R C को कब स्थापित किया गया था, हिमालयन प्रांत की जो हिम, एक प्रोविंशियल गवर्नमेंट थी जिसको H H S R C भी कहा गया, Himalayan hill state regional council, इस तरह से इसको कहा गया। इसकी स्थापना कब की गई थी? इसकी स्थापना की गई थी 1948 में, 1948 में की गई थी, ऑप्शन डी। अगर क्वेश्चन समझ नहीं आया मैं फिर से बता देता हूँ। यहाँ पर बोला गया है कि Himalayan hill state regional council के द्वारा जो है वो किस वर्ष हिमालय प्रांत की एक अंतरिम सरकार की स्थापना की गई थी। बड़ा ही आसान सा क्वेश्चन है कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो जो बनाई गई थी हिमालयन प्रांत में H H S R C के द्वारा, Himalayan hill state regional council के द्वारा, वो कब बनाई गई थी। आप मुझे कमेंट करके ये बताइए कि ये Himalayan hill state regional council कब बना था, वो आप बताएंगे कमेंट करके। यहाँ पर लिखा गया है 1948 हिमालयन प्रांत of provincial government was set setup headed by, इसको हेड जो किया गया था वो शिवानंद रमोल के द्वारा किया गया था, ये भी ध्यान रखना है। आगे बोलते हैं last village of Spiti valley, कि स्पीति वैली जो है ना उसका अंतिम विलेज कौन सा है, तो ऑप्शन बी लोसर जो है वो उसका अंतिम विलेज है। अगर TELEGRAM पर जो न्यूज़पेपर का ग्रुप है वहाँ पर आप जुड़े हुए हैं तो हमने क्या वहाँ पर एक क्वेश्चन जो था वो क्वेश्चन क्या हमने न्यूज़पेपर की एक कटिंग जो था वो वहाँ पर डाली थी। उस कटिंग में क्या था, उस कटिंग में ये था कि लोसर फेस्टिवल जो है वो अभी स्टार्ट होने वाला है, तो लोसर फेस्टिवल का क्वेश्चन वहाँ पर आया था। वहाँ से ही ऐसे क्वेश्चन हो जाते हैं। और लोसर गांव जो है उसके बारे में भी आपको पता चल गया। लोसर फेस्टिवल बुद्धिस्ट के द्वारा मनाया जाता है, तो उसमें था कि मैक्लोडगंज में जो है वो लोसर का आगाज़ जो है वो हुआ है और अलग अलग अभिनेताओं ने बधाई दी थी, वो अलग से बात है। अगला क्वेश्चन देखें, बोलते हैं यहाँ पर Govind Ballabh Pant institute of Himalayan environment and development is situated in, तो बोलते हैं कि गो, गोविंद बल्लभ पंत हिमालय पर्यावरण एवं विकास संस्थान कहाँ स्थित है। अगर हम बात करें कि गोविंद बल्लभ पंत ये इंस्टीट्यूट जो है वो कहाँ पर स्थित है हिमालयन एनवायरनमेंट एंड डेवलपमेंट का, तो ये कुल्लू में स्थित है। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा, तो ऑप्शन बी आपने ध्यान रखना है। अगले क्वेश्चन में देखें क्या बोलते हैं, बोलते हैं what is the Himachal Pradesh rank among the north eastern and hill states in India innovation index. तो बोलते हैं कि भारत नवाचार सूचकांक 2021 में उत्तर पूर्वी और पहाड़ी राज्यों में हिमाचल प्रदेश का क्या स्थान था, तो हिमाचल प्रदेश का फिफ्थ रैंक यहाँ पर था। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। हिमाचल प्रदेश का फिफ्थ रैंक जो था वो यहाँ पर था, ये ध्यान रखना है। यहाँ पर क्या पूछा गया है, यहाँ पर पूछा गया कि भारत नवाचार सूचकांक जो था, ठीक है, इसमें इंडिया इनोवेशन इंडेक्स की बात की गई है जिसमें नॉर्थ ईस्ट और हिल स्टेट्स की रैंकिंग अलग से निकाली जाती है और हिमाचल प्रदेश का यहाँ पर फिफ्थ रैंक जो था वो रहा था। ये ध्यान रखें कि विद अ स्कोर ऑफ 14.62 ये ये जो था वो हिमाचल का रैंक रहा था फिफ्थ, ये नोट करने की बात है। अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं which age group women cover under widow deserted Ekal Nari pension Yojana. तो गिरिराज में कितनी बार डिस्कस हुई है एकल नारी योजना। एकल नारी पेंशन योजना में 45 टू 69 की महिलाओं को कवर किया जाता है। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पर वही सब लिखा गया है कि female above 45 to 69 annual income less than 50,000 per annum, उनको जो है वो फ़ायदा मिलता है। 17 उनको जो है वो यहाँ पर 1150 रुपया मिलेगा। 70 ईयर उससे अबव है तो उसको 1700 मिलेगा और एनुअल जो अमाउंट इसके लिए एलोकेट किया गया है वो यहाँ पर बताया गया है, वो सारा हो गया।
अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं how much allowance to the eligible unemployment youth of the state given under unemployment allowance scheme. तो बोलते हैं कि बेरोजगारी भत्ता योजना के तहत जो है वो पात्र जो बेरोजगार युवा है हिमाचल प्रदेश के, उनको कितना भत्ता जो है वो दिया जाता है। तो उनको एक हज़ार भत्ता देने की सरकार बात कहती है। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। हालांकि ये बात कही जाती है ड्यूरिंग फाइनेंशियल ईयर 2022-23 बजट में जो प्रोविजन किया गया था वो 24 करोड़ रुपए का किया गया था, जो अंडर अनएम्प्लॉयमेंट अलाउंस स्कीम है उसके तहत जो है ये रखा गया था। इसमें क्या है, इसमें अलाउंस दिया जाता है एलिजिबल अनएम्प्लॉयमेंट को एक हज़ार पर मंथ पर एनम की बात, पर मंथ की बात की गई है। और अगर कोई 50% और उससे अधिक परमानेंट फिजिकली चैलेंज्ड है उसको 1500 पर मंथ जो है वो दिया जाएगा। मैक्सिमम पीरियड ऑफ 2 ईयर यहाँ पर बताया गया है to enable them to sustain themselves for certain period, ताकि वो खुद को जो है वो uh, एक सेल्फ डिपेंडेंट बता बना सकें और वो किसी के ऊपर डिपेंड ना हो, वो खुद के लिए जो है वो अपना रोजगार ढूंढ सकें, इसलिए ये दिया जाता है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं which king of Chamba has taken his wazir Aklu captive. तो बोलते हैं कि चंबा के किस राजा ने अपने वजीर अकलू को बंदी बना लिया था। अकलू को किसके द्वारा बंदी बनाया गया था, तो ये बनाया गया था किसके द्वारा, राजा राज सिंह के द्वारा। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। राजा राज सिंह थे इनके जिनके द्वारा ये किया गया था। ऑप्शन बी आपने सही आंसर ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या पूछा गया है। 10 क्वेश्चन अभी तक HP GK के हो चुके हैं, 5 क्वेश्चन बचे हैं। आगे बोलते हैं Asia's highest hockey ground is situated in which district of Himachal Pradesh. की एशिया का सबसे जो हाईएस्ट हॉकी ग्राउंड है वो हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है, तो वो शिमला में जो है वो स्थित है। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर जो है वो हो जाएगा, शिमला जिले में ये हॉकी ग्राउंड स्थित है, एशिया का हाईएस्ट। आगे बोलते हैं which of the following is the highest village in Pangi valley of Chamba district. Chamba की जो पांगी वैली है वहाँ पर जो सबसे ऊंचे वाला गांव है वो कौन सा है, तो चंबा के पांगी में चस्क भटोरी करके एक गांव है जो सबसे ऊंचा है। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर। चंबा की पांगी वैली में जो है आता है, पांगी का पांगी में जो गांव आता है इसका एल्टीट्यूड जो है वो बताया गया है 3659 मीटर्स है, 43 किलोमीटर फ्रॉम किलाड़। किलाड़ जो कि पांगी का हेडक्वार्टर है वहाँ से ये 43 किलोमीटर पर की दूरी पर जो है वो स्थित है। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं approximately what percentage of total total geographical area of Himachal Pradesh under forest. तो बोलते हैं कि लगभग लगभग बोलते हैं हिमाचल प्रदेश के भौगोलिक क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत वनों के अधीन जो है वो आता है, वन वनों के आच्छादित है। तो यह है 28% ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा, 28% इसका सही आंसर हो जाएगा। यहाँ पर दिया गया है 15,433 स्क्वायर किलोमीटर जो कि पूरे हिमाचल का 27.74% अप्रोक्सीमेटली हम बात करें तो 28% आप कह देंगे और हिमाचल प्रदेश का जो है वो फॉरेस्टेड है, ये नोट करने की बात थी। आगे बोलते हैं Nikka painter was associated with which with the court of which princely state. तो बोलते हैं कि निक्का एक चित्रकार थे, ये किस रियासत के दरबार से जो था वो जुड़ा हुआ था। निक्का पेंटर की बात करें तो ये चंबा रियासत से जो था वो जुड़ा हुआ था। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। चंबा रियासत से जुड़ा हुआ था ये निक्का पेंटर, तो ये इंपॉर्टेंट हो गया आपके लिए। अगला क्वेश्चन देखिए हमारे पास क्या पूछा गया है। अगले में बोलते हैं Karol Parbat is situated in which district of Himachal Pradesh की करोल पर्वत या फिर करोल टिब्बा भी कहीं पर लिखा गया होता है जब एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ये करोल टिब्बा जो है वो कहाँ पर स्थित है, कौन से डिस्ट्रिक्ट में जो है ये स्थित है। तो करोल टिब्बा का आपने ध्यान रखना है, सोलन डिस्ट्रिक्ट में जो है ये स्थित है। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। देखिए जी टोटल नंबर पंद्रह क्वेश्चन HIMACHAL GK के आपके पास हो गए, तो टोटल नंबर पंद्रह क्वेश्चन जो है वो आपके हो गए यहाँ पर। ठीक है जी, तो पंद्रह क्वेश्चन तैयार हैं आपके। अब आपको कमेंट करके बता देना है कि HP GK के कितने हुए। अभी हम नेशनल इंटरनेशनल क्वेश्चंस की ओर चलते हैं। नेशनल इंटरनेशनल अफेयर्स में जो है वो सबसे पहला क्वेश्चन देखें जी हमारे पास क्या पूछा गया है। बोलते हैं यहाँ पर, अच्छा उससे पहले अगर आप पीजीटी PAPER 1 की तैयारी कर रहे हैं तो पीजीटी PAPER 1 की टेस्ट सीरीज का लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में दिया है, वहाँ पर आपको उसके लिंक मिल जाएंगे। टेस्ट सीरीज ग्रुप ज्वाइन कर लेना, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। टेस्ट सीरीज ग्रुप से आपकी और भी ज़्यादा हेल्प हो जाएगी। और अभी एग्जाम बहुत नज़दीक है, अभी नहीं तो कभी नहीं, क्योंकि ये तो मौका है हार्डवर्क करने का, तो अपनी तरफ से पूरी जी जान लगाकर मेहनत करें और टेस्ट सीरीज को ज्वाइन करना है तो नीचे लिंक दिए गए हैं। देखो मैंने पहले भी बताया है कि लास्ट में ना दुख नहीं होना चाहिए कि आपने ये नहीं किया, तो हर एक कोशिश करें अपने लिए। बाकी अगर आपने कोशिश की होगी तो सेटिस्फैक्शन आपको बहुत अच्छी होगी। और अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं Gabriel Attal has become the youngest prime minister of which of the following country. तो बोलते हैं कि गैब्रियल अटल जो है वो निम्नलिखित में से किस देश के सबसे युवा प्रधानमंत्री जो है वो बने हैं। तो गैब्रियल अटल की अगर हम बात करते हैं कि किस देश के ये सबसे युवा प्रधानमंत्री अभी बने हैं, तो ये फ्रांस कंट्री के। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर है। ये फ्रांस के सबसे यंगेस्ट जो है प्राइम मिनिस्टर बने हैं। फ्रांस कंट्री हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। जब हमने उत्तीर्ण सीरीज में क्वेश्चन डिस्कस किया था, मैंने बताया अभी तक, क्योंकि वहाँ के प्रेसिडेंट जो था वो इंडिया आए थे, वो रिपब्लिक डे की परेड पर जो था वो आए थे, चीफ गेस्ट के तौर पर आए थे। आगे बोलते हैं what is India's rank in 2024 Henley passport index. देखो ये क्वेश्चन तो हमने पहले डिस्कस किया है उत्तीर्ण सीरीज में, परंतु कल परसों भी मैंने रिवाइज करवाया था आपको नेशनल उत्तीर्ण सीरीज में ही किसी क्वेश्चन की बात हो रही थी, तो वहां पर हमने ये डिस्कस किया था कि हेनली पासपोर्ट इंडेक्स जो 2024 में निकाला गया उसमें इंडिया का क्या रैंक रहा, उसमें इंडिया का रैंक रहा एट्टीथ, अस्सीवां नंबर जो है वो इंडिया का रहा। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। मैंने टॉप की फाइव कंट्रीज आपको उस दिन बताई थी जो जो इस इंडेक्स में जो है वो टॉप में रही है, वो कौन कौन सी कंट्रीज हैं, वो आपका काम है अभी याद करना, रिवाइज करके कमेंट करके बताना। यहाँ पर जो तो 2024 का हेनली पासपोर्ट इंडेक्स है इसमें एटीएथ रैंक रहा है आउट ऑफ 199 कंट्रीज, और this is this is Three rank increase from the last year. अगर हम बात करते हैं लास्ट ईयर में तो लास्ट ईयर में 83 रैंक रहा था, अभी हमने एटीथ रैंक जो है वो हासिल किया, अस्सीवां नंबर जो है वो हासिल किया है। पिछली बार ये 83 था, तो इम्प्रूवमेंट देखने को यहाँ पर भी थोड़ी सी मिली है। आगे क्या बोलते हैं, बोलते हैं which city has been named the first in Swachh Survekshan award 2023। तो बोलते हैं कि कौन सी सिटी को जो है वो स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार में जो है वो पहला स्थान जो है वो मिला है। अगर आप स्वच्छ सर्वेक्षण की बात करते हैं ना तो यहाँ पर इंदौर को जो है वो पहला स्थान मिला है, ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। पहले स्थान पर ही इंदौर के साथ एक और सिटी रही थी जिसका नाम सूरत था, वो भी ध्यान रखना है। यहाँ से मैंने दो बार जो है वो प्रॉपरली रिवाइज कराया है और दो बार ही मुझे पता है कि ये क्वेश्चन आने वाला है एग्जाम में, क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको नोट करना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि टोटल कितने क्वेश्चन ठीक हो रहे हैं आपके। आगे बोलते हैं which state likely to become the first state in country to implement implement the uniform civil code. ये भी दो तीन बार क्वेश्चन हुआ है और अभी तो ये जो है वो विधानसभा से पारित हो चुका है, आई थिंक प्रेसिडेंट के लिए गया है ये पारित होने के लिए। तो यूसीसी की बात की जा रही है, एक्चुअली में जो डीपीएसपी में आता है, directive principle of state policy में आता है, आर्टिकल नंबर 44 में ये आता है, जिसमें कहा जाता है कि जितने भी धर्म है उन सभी के लिए एक ही कानून होगा, चाहे उनका डाइवोर्स हो गया, चाहे उनकी मैरिज होगी, चाहे उनकी इनहेरिटेंस होगी, चाहे वो लिव इन रिलेशनशिप की बात कर लेते हैं। तो ये उत्तराखंड स्टेट जो है वो आता है जिसने सबसे पहला स्टेट बन गया ये डीपीएसपी में यूसीसी को पारित करने वाला। और पता है आपको कि यूनिफॉर्म सिविल कोड जो है वो क्या होता है। इसमें एक यूनिफॉर्म वे में जो है वो कोड सबके लिए रहेगा, सबके लिए कॉमन लॉ जो है वो रहेगा, जो उनकी मैरिज, डाइवोर्स, इनहेरिटेंस या फिर आप कहें कि लिव इन रिलेशनशिप में जो है वो सेम रहेगा। मतलब इस तरह से नहीं होगा कि उनके राइट्स हैं, तो डीपीएसपी वहाँ पर आ जाता है। अब अगला क्वेश्चन देखें क्या बोलते हैं, यहाँ पर बोलते हैं recently William Lai Ching Te has won the presidential election of which country. तो बोलते हैं कि हाल ही में विलियम लाई चिंग ते ने जो है वो किस देश के राष्ट्रपति के चुनाव जो है वो जीते हैं। तो विलियम लाई चिंग चिंग ते जो जिनने जो है वो अभी ताइवान कंट्री के इलेक्शन जीते हैं, ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। ताइवान कंट्री जो है ये आपने ध्यान रखनी है, इस कंट्री के इलेक्शन जो है वो उनके द्वारा जीते गए हैं। तो ताइवान के इन प्रेसिडेंट होपफुली यही बने होंगे, क्योंकि विलियम लाई चिन ते ने जो है वो इलेक्शन जीते थे। कुछ कंट्रीज़ की इलेक्शन प्रोसेस थोड़ी सी लंबी होती है, तो वहाँ पर ना थोड़ा सा टाइम लगता है। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं recently who has who has became the prime minister of Bhutan. तो भूटान के भी नए प्रधानमंत्री बने थे। भूटान के जो नए प्रधानमंत्री बने थे वो वो कौन बने थे? वो बने थे सेरिंग तोबगे। आपके ध्यान रखना है, ऑप्शन ए जो है वो सही है। सेरिंग तोबगे का नाम ध्यान रखना है, ये बने हैं भूटान के प्राइम मिनिस्टर। और हमने बजट में क्या पढ़ा था जब बजट आया था कि सबसे हाईएस्ट कंट्री कौन सी है जिसको इंडिया ने सबसे हाईएस्ट जो फाइनेंशियल एड जो है वो देने की बात कही है, तो वो भूटान ही थी।
ऑब्वियसली इंडिया अपने भूटान के साथ जो है रिश्ते जो है वो इम्प्रूव करने की कोशिश कर रहा है और पड़ोसी है इंडिया का ये, तो ये इंपॉर्टेंट है इंडिया के लिए। आगे बोलते हैं recently which of the following country asked India to withdraw its troops from its nation by fifteen March. तो बोलते हैं कि हाल ही में किस देश ने ये इंडिया को कहा है कि अपने जितने भी ट्रूप्स आपके हमारी कंट्री में है उनको पंद्रह मार्च से पहले पहले यहाँ से विड्रॉ कीजिए, निकाल लीजिए, वापस बुला लीजिए। तो ये कहा है मालदीव्स के द्वारा। ऑप्शन सी सही आंसर है। जब से मुइजू मालदीव्स के जो हैं वो प्रेसिडेंट बने हैं तब से वो दिक्कत क्रिएट कर रहे हैं, क्योंकि उनका रवैया थोड़ा सा चाइना की ओर दिखता है। और हमने ये भी जाना था कि जितना भी स्टाफ यहाँ पर है वो टेक्निकल स्टाफ है जिसको विड्रॉ करने की बात कही गई है। तो आगे बोला गया है क्वेश्चन में Pongal festival is celebrated in which of the following state. Current affair में भी बनता है, नेशनल इंटरनेशनल अफेयर्स में भी बनता है, लाइट की तैयारी कर रहे हैं तो कल्चर के क्वेश्चन में बन जाएगा। पोंगल फेस्टिवल जो है वो कहाँ पर मनाया जाता है, कौन से स्टेट में मनाया जाता है? तो आपने पोंगल का तमिलनाडु सही आंसर ध्यान रखना है। ऑप्शन सी तमिलनाडु स्टेट का जो है ये इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरी है। आगे बोलते हैं यहाँ पर Kaliram temple which was seen in news recently is located in which state. तो बोलते हैं कि कालीराम मंदिर जो हाल ही में खबरों में था किस राज्य में जो है वो स्थित है। कालीराम मंदिर उस टाइम चर्चा में था जब जब अयोध्या में राम मंदिर का उद्घाटन होना था और एक नेता है जिन्होंने ये कहा था कि वो कालीराम मंदिर में जाकर जो है पूजा अर्चना करेंगे, तो इसीलिए जो था वो चर्चा में आया था। कालीराम मंदिर की अगर हम बात करें तो कालीराम मंदिर जो है वो महाराष्ट्र स्टेट में स्थित है। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। अब महाराष्ट्र स्टेट में स्थित है, ये कौन से लीडर हैं जिन्होंने ये कहा था कि वो वहां पर जाकर पूजा अर्चना करेंगे? उद्धव ठाकरे थे शायद, ये एग्जैक्टली चेक कर लेना, उद्धव ठाकरे का नाम ध्यान आ रहा है। अगला क्वेश्चन देखें क्या बोलते हैं यहाँ पर। ये देखो यहाँ पर लिखा गया है महाराष्ट्र के नासिक टाउन में जो है ये स्थित है। आगे बोलते हैं यहाँ पर Yuva Nidhi scheme providing financial aid to unemployment graduates and diploma holders for two years launched by which state government. तो बोलते हैं कि ये युवा निधि स्कीम है कि जिसमें जो है वो क्या है कि जितने भी बेरोजगार स्नातक धार ग्रेजुएट्स एंड डिप्लोमा धारक हैं उनको दो साल के लिए वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी और ये किस राज्य के द्वारा जो है वो स्टार्ट की गई है। तो ये की गई है जी कर्नाटका स्टेट के द्वारा स्टार्ट। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। कर्नाटका स्टेट ने इसको स्टार्ट किया है। यहाँ पर विलोम शब्द है तो मुझे लगता है कि विलोम शब्द अभी हमें डिस्कस नहीं करने चाहिए। अभी हमें दस पच्चीस क्वेश्चन हम डिस्कस कर चुके हैं, पांच क्वेश्चन बचे हैं तो तीस क्वेश्चन पूरे हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए जी क्या बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बोलते हैं यहाँ पर बोलते हैं कि सेनिस प्लासियोस ये विनर है मिस यूनिवर्स 2023 की टाइटल की। तो बोलते हैं हेल्स फ्रॉम which country की किस कंट्री किस देश से ये है। देखो सेनिस प्लासियो की हम बात करें तो ये निकारागुआ कंट्री से जो है वो संबंध रखती हैं और इनका नाम भी इंपॉर्टेंट है, नाम भी एग्जैक्टली आपको ध्यान होना चाहिए, जरूरी नहीं कंट्री पूछी जाए, हो सकता है किसी एग्जाम में इनका नाम पूछ लिया जाए। हमारा टारगेट हमेशा वही रहता है कि क्वेश्चन में से भी क्वेश्चन निकाले जाएं और डिटेल से भी डिस्कस किया जाए। तो ये क्वेश्चंस पहले डिस्कस हो चुके हैं डिटेल में। बोलते हैं हु, अगले क्वेश्चन में who has declared player of the tournament in ICC men's cricket world cup 2023।
तो बोलते हैं कि आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2023 में प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट किसे घोषित किया गया है? तो ये player of the tournament Virat Kohli को जो है वो घोषित किया गया है। ऑप्शन ए जो है वो बिल्कुल सही आंसर है आपके पास, ऑप्शन ए। आगे बोलते हैं as per W H O global TB report which country accounted for the highest number of tuberculosis cases in world. हाँ, ये क्वेश्चन आया जो एमटीएस में पूछा गया था। एमटीएस का पेपर एक हुआ था फरवरी अट्ठाईस उनतीस को, उसमें ये क्वेश्चन एग्जैक्टली पूछा गया था, कंट्री का नाम ही वहाँ पर। और देखो हमने डिस्कस कर रखा है पहले ये क्वेश्चन। डब्ल्यू एच ओ की ग्लोबल टीबी रिपोर्ट 2023 के अनुसार दुनिया में किस कंट्री में जो है वो टीबी के सबसे अधिक मामले हैं, तो वो इंडिया ही है जहां पर ट्यूबरक्लोसिस के जो है वो सबसे अधिक मामले रिपोर्ट किए गए हैं। तो ये आपने ध्यान रखना है कि पेपर में आ चुका है क्वेश्चन, आगे भी आ सकता है। अगले यहाँ पर डिटेल में भी दिया गया है, हम डिटेल में नहीं पढ़ेंगे अभी। आगे बोलते हैं जनजातीय गौरव दिवस कब मनाया जाता है? ये तो पहले ALLIED SERVICES में पूछा जा चुका है शायद से। जनजातीय गौरव दिवस पहले मनाया जाता है नवंबर 15 को, ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। आगे क्या बोलते हैं, बोलते हैं recently which country has pulled out of the treaty of conventional armed forces in Europe. तो बोलते हैं कि हाल ही में किस देश ने खुद को जो है वो यूरोप के पारंपरिक सशस्त्र बलों की संधि से जो है वो बाहर कर लिया है। तो आपको पता है कौन सी कंट्री हो सकती है, रशिया ही होगी। Option D none of these जो है वो सही आंसर है, क्योंकि ऑप्शन में नहीं दिया गया है। अब देखो रशिया है, रशिया का यूक्रेन के साथ जो है वो वॉर चला हुआ है। अब वॉर चला हुआ है तो यूरोप जो यूरोप कुछ बहुत सारी कंट्रीज ऐसी हैं जो, जो नाटो में जाना चाहती हैं और नाटो में मैक्सिमम यूरोपियन कंट्रीज आती हैं। रशिया ये सब नहीं चाहता है तो रशिया ने यूरोप के साथ भी रिश्ते खराब कर लिए हैं। तो अब वही बात है सारी की सारी कि रशिया जो है ये है जिसने खुद को treaty of conventional armed forces से जो है वो बाहर कर लिया है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं thirty seventh national games closing ceremony was held at which place. तो थर्टी सेवन्थ नंबर की ये जो था वो गेम्स हुई थी, नेशनल गेम्स, इनमें इनकी क्लोजिंग सेरेमनी कहाँ पर हुई थी ये क्वेश्चन में पूछा गया है। तो इनकी क्लोजिंग सेरेमनी पणजी में हुई थी, पणजी जो कि गो, गो, पणजी जो कि गोवा की कैपिटल है, वहाँ पर आपने ध्यान रखना है कि वहाँ पर ये हुई थी। तो गोवा की कैपिटल पूछ ली जाए, चाहे आपसे पूछ ली जाए कि कहाँ पर क्लोजिंग सेरेमनी थी, तो पता होना चाहिए। यहाँ पर वही लिखा गया है कि थर्टी सेवन नंबर की जो नेशनल गेम्स हैं उनको ऑफिशियली ओपन किया गया है प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा, और एक लेवी सेरेमनी थी जो कि जो कि फेटोर्डा फुटबॉल स्टेडियम गोवा में जो था वो हुई थी। ये आप नोट करें यहाँ से। साथ में देखो अगर आप ALLIED SERVICES की तैयारी कर रहे हैं तो ALLIED SERVICES की टेस्ट सीरीज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स कमेंट बॉक्स में दिया गया है। काफ़ी बच्चे अभी तक जुड़ चुके हैं, आप भी जुड़ जाइए। अभी टाइम है आपके पास कि आप रिवाइज टेस्ट सीरीज को भी प्रैक्टिस कर सकें और जो कमियां हैं उनको भी साथ साथ में बार बार पढ़ सकें। तो एनफ टाइम है, आप टेस्ट सीरीज को रिवाइज कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखें यहाँ पर क्या बोलते हैं, हालांकि हमारे तीस क्वेश्चन जो हैं वो पूरे हो चुके हैं। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं, यहाँ पर बोलते हैं who was sworn in as the new chief information commissioner of India. तो बोलते हैं कि भारत के नए मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में जो है वो किसने शपथ ली है, किसको जो है वो भारत का नया मुख्य सूचना आयुक्त जो है वो बनाया गया है। चार ऑप्शंस आपके पास दिए गए हैं, आपने जो है वो कमेंट करके बताना है कि अभी चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर, इसको C I C chief information commissioner मुख्य सूचना आयुक्त कहा गया, वो किसको बनाया गया है, जल्दी से कमेंट करके बता दीजिए, आपका रिवीजन हो जाएगा अच्छे से। और पंद्रह में से तीस में से कितने क्वेश्चन ठीक हुए वो भी कमेंट करके बताएं। टेलीग्राम पर अगर आपने अभी तक हमें ज्वाइन नहीं किया है तो टेलीग्राम पर हमारे साथ जुड़ने के लिए अपना टेलीग्राम ओपन करना, वहाँ से सर्च करना at the rate all exam thirty one, तो आपको हमारा टेलीग्राम चैनल जो है वो मिल जाएगा। टेलीग्राम पर आप जुड़ जाइए और टेलीग्राम पर अगर आप जुड़ेंगे तो आपको हर एक एग्जाम की अपडेट, जो भी आने वाले एग्जाम की अपडेट होती है वो मिल जाएगी, पीडीएफ जो क्वेश्चंस की होती हैं वो मिल जाएंगी, सारी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट जानकारी मिलती रहेगी। आज की इस वीडियो में इतना ही है। That's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.